नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel education classes Ramu में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो हमारा जो यूथ कंपटीशन टाइम्स की 400 प्रश्नों की श्रृंखला चल रही थी उसमें आज हमारा पार्ट टू है। ध्यान रखिएगा ये हमारा पार्ट टू है। इससे पहले हमने पार्ट वन डाल चुका हूं, अगर वो आप उस वीडियो को नहीं देखे होंगे तो ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, वहां से भी जाकर आप दे सकते हैं, नहीं तो प्लेइंग लिस्ट बनी हुई है, वहां से जाकर आप देखेंगे तो वो वीडियो आपको मिल जाएगी। और आपको बता दें कि ये 400 प्रश्नों की श्रृंखला चली है, जिसमें हमने पिछले पार्ट वन में हमने 100 प्रश्न कवर कर चुके हैं। अब हम 101 प्रश्न से स्टार्ट करेंगे। और शिक्षक भर्ती से रिलेटेड फ्री में नोट्स पीडीएफ आपको प्राप्त करना है तो हमारे वीडियो के Telegram चैनल का लिंक दिया गया है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाकर आप ले सकते हैं, या इस Education Classes Ramu के नाम से सर्च करिएगा, वहां पर आपको फ्री में नोट्स पीडीएफ उपलब्ध कराए जाते हैं। जल्दी मैंने आपको बताया था कि सीटेट का मॉडल पेपर उपलब्ध कराऊंगा, तो कल या परसों आपको वो पीडीएफ मॉडल पेपर जो है सीटेट का मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम पर, वीडियो के माध्यम से मैं सूचना दे दूंगा। तो जा टेलीग्राम से जुड़ना मत भूलिएगा, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। अब आपको बता दें कि ये तरीका मैं अभी हम हमारा पार्ट वन जो प्रैक्टिस सेट देखे होंगे सौ प्रश्नों का, अगर वो तरीका आपको पसंद आए तो ज़रूर हमारे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि तरीका सही है, क्योंकि आप लोगों को हम सौ प्रश्न जो है लगभग तीस मिनट में हम आपको करा देते हैं, और बहुत से लोग इस सौ प्रश्न को कराने में आपको दो घंटे का समय ले लेते हैं। तो हम डेढ़ घंटे की समय आपकी बचत करते हैं। प्रश्न वही है, सोचना कुछ नहीं है। प्रश्न आता है उत्तर तो आप उत्तर मारिए, नहीं आता है तो आप अपने दिमाग में सोचिए कि ये प्रश्न मुझसे नहीं आ रहा है, ये प्रश्न किस टॉपिक का है, उस टॉपिक को जाकर फिर से आप पढ़िए। ये सोचकर आप इस प्रैक्टिस सेट को देखिएगा। बाकी चीज़ें आपका जो विचार होगा जरूर हमारे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, हम आपके अकॉर्डिंग चलने का प्रयास करूँगा। प्रश्न नंबर पहला है कि प्रश्न नंबर 101 है कि एक बड़ा जल विद्युत शक्ति केंद्र है। क्या है एक बड़ा जल विद्युत शक्ति केंद्र? विकल्प आपके सामने है। प्रश्न नंबर 101 का विकल्प थोड़ा लंबा है तो समय भी थोड़ा ज़्यादा आपको दे देता हूँ। देखिए इसका जो विकल्प सही होगा वो होगा शीघ्र और सरलता से उत्पन्न किया जा सकता है, तो यही चीज़ हो जाता है। ये वाला विकल्प जो 101 का सही हो जाएगा। जल विद्युत केंद्र से क्या होगा कि शीघ्रता सरलता से उत्पन्न किया जा सकता है किसी भी चीज को, ये वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं, प्रश्न नंबर 102 है कि सागर सम्राट है। सागर सम्राट क्या है वो आपको बताना है। विकल्प आपके सामने है और इसका जो उत्तर होगा वो होगा समुद्री नाविकों को सम्मान दिया जाता है, उसी को सागर सम्राट के नाम से जाना जाता है। तो डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा।
आगे चलते हैं प्रश्न नंबर तीसरा, प्रश्न नंबर 103, निम्नलिखित में से कौन सा खनिज तेल क्षेत्र नहीं है? इसमें से कौन सा खनिज तेल क्षेत्र नहीं है, ध्यान रखिएगा। विकल्प आपके सामने है, कौन सा इसमें से खनिज तेल क्षेत्र नहीं है, तो वो जो है विकल्प हमारा हो जाएगा रानीगंज। ये तेल क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता है, ए वाला विकल्प सही हो जाएगा। आगे चलते हैं और अगला हमारा प्रश्न है 104 कि उत्तर प्रदेश में तेल शोधक कारखाना है, कहाँ पर है उत्तर प्रदेश में? और super tet भी उत्तर प्रदेश का है, तो super tet के लिए ये महत्वपूर्ण प्रश्न हो जाता है। कहाँ है? मथुरा में। सी वाला विकल्प जो है 104 का सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 105। प्रश्न नंबर 105 है कि काला हीरा कहा जाता है, किसको काला हीरा कहा जाता है वो आपको बताना है। विकल्प आपके सामने है, किसको काला हीरा कहा जाता है? तो कोयला को, कोयला का ही रूपांतरण हीरा होता है, तो सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा 105 का। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 106 और 106 का उत्तर दिख गया होगा तृतीया, यानी कि जल संसाधनों में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो तृतीय स्थान है। सी वाला विकल्प जो है 106 का सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 107 है कि रिहंद बांध योजना स्थित है। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है और यूपी super tet के लिए तो ये रामबाण क्वेश्चन है स्टैटिक जीके का। रिहंद बांध योजना किस राज्य में स्थित है? तो रिहंद नदी में, सी वाला विकल्प उत्तर प्रदेश में पड़ता है, सही हो जाएगा। आगे चलते हैं और अगला प्रश्न है हमारा भारत, प्रश्न नंबर 108 है कि भारत किस शक्ति के संसाधन के साधन सबसे अधिक आयात करता है? आयात का मतलब होता है मंगाना, निर्यात का मतलब होता है निकालना। तो भारत किस शक्ति के संसाधन को सबसे अधिक आयात करता है वो आपको बताना है प्रश्न नंबर 108 का। तो परमाणु शक्ति से रिलेटेड सबसे ज़्यादा वो आयात करता है, डी वाला विकल्प जो है इसका सही हो जाएगा 108 का। प्रश्न डी वाला मारा हूँ ना यार, खनिज तेल, हाँ खनिज तेल का सबसे ज़्यादा आयात करता है, इसका भी करता है लेकिन खनिज तेल का सबसे ज़्यादा आयात करता है, बी वाला विकल्प 108 का सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 109 है कि शक्ति का नया साधन जिस पर वैज्ञानिक खोज कर रहे हैं वो क्या है? प्रश्न नंबर 109 क्या है वो? तो सौर शक्ति को सबसे ज़्यादा इस समय खोज पर लगे हुए वैज्ञानिक, डी वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा। सौर शक्ति में सबसे ज़्यादा हाइड्रोजन पाया जाता है और हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन कहा जाता है, क्योंकि तेल पेट्रोल ये गैस जो है प्राकृतिक गैसें हैं, प्रकृति से मिलती है, वो जल्द ही समाप्त हो सकती हैं, वो जब भी समाप्त हो जाए तो फिर ऊर्जा कहाँ से मिलेगी, तो इसीलिए सूर्य का उपयोग करते हैं। प्रश्न नंबर 110 है कि भारत में तेल एवं प्राकृतिक गैस आयोग की स्थापना किस वर्ग वर्ष की गई थी? किस वर्ष की गई थी? तो 1956 में, सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा।
आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 110, भारत में प्रथम सौर ऊर्जा बिजली घर बनाया गया है। कहाँ पर प्रथम सौर ऊर्जा बिजली घर बनाया गया है? प्रश्न नंबर 111 का, तो वो है लद्दाख। सी वाला विकल्प 111 का सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 112, शक्ति का परंपरागत साधन है। कौन जो है ये शक्ति का परंपरागत साधन है, वो इसमें से आपको बताना है 112 का, और विकल्प जो हो जाएगा वो बी वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा, शक्ति का परंपरागत साधन। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 113, सघन हिमालय के उत्तरी पूर्वी भागों में नदियों से संभावित जल विद्युत का भाग है। कितना भाग है, कितना प्रतिशत, वो आपको बताना है। तो 60% जो है उत्तरी पूर्वी भाग में नदियों से संभावित जल विद्युत का भाग है। तो बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा प्रश्न नंबर 113 का। प्रश्न नंबर 114 है कि कोलार किस प्रदेश में है? कोलार की खान जिसको कहते हैं किस प्रदेश में है? तो वो है हमारे कर्नाटक में, हीरे के लिए फेमस है। तो बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 115, भारत का सबसे ए, सबसे ए, भारत का सब्जियों के उत्पादन में स्थान पूछ रहा है। तो भारत का सब्जियों के उत्पादन में कौन सा स्थान है? दूसरा स्थान है, ये वाला विकल्प सही हो जाएगा, पहले पर चीन है। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 116, कर्नाटक का शिव समुद्र पन बिजली घर कब बनाया गया था? कब बनाया गया था कर्नाटक का शिव समुद्रम पन बिजली घर कब बनाया गया था? तो इसको जो है 1902 में बनाया गया था। बी वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा प्रश्न नंबर 116 का। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 117, और प्रश्न नंबर 117 कह रहा है कि रेल रेलवे तथा बैंक किस सूची का विषय है, वो आपको बताना है। तो इसमें कुछ सोचने की जरूरत नहीं, रेलवे और बैंक जो है केंद्र सूची का विषय है, तो ये वाला विकल्प 117 का सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 118, खेती तथा सिंचाई किस सूची का विषय है, ये भी बताना है आपको प्रश्न। सूचियों से रिलेटेड ये राज्य सूची का विषय है, खेती तथा सिंचाई। चलिए ये भी कोई ज़्यादा हार्ड प्रश्न नहीं था। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 119, शिक्षा एवं पुस्तकें किस सूची की विषय है? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न, किस सूची की विषय है वो आपको बताना है। तो ये समवर्ती सूची के अंतर्गत आ जाते हैं, पूछा जाता है। तीनों प्रश्न महत्वपूर्ण थे, सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं और अगला हमारा प्रश्न है 120, वर्तमान में लोकसभा में निर्वाचित सदस्यों की संख्या कितनी है? तो 45 थी उस समय, इस समय लेकिन दो एंग्लो इंडियन को समाप्त कर दिया तो दो पाँच सौ तिरालीस हो जाता है। डी वाला विकल्प 120 का सही हो जाएगा। अधिकतम पाँच सौ बावन होता था तो अब 550 हो जाएगा अधिकतम। प्रश्न नंबर 121 है कि राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितने होता है? तो वो राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल छः वर्ष का होता है। बी वाला विकल्प 121 का सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 122, कोई भी धन विधेयक कानून नहीं बन सकता है तब तक, कब तक कानून नहीं बन सकता है? जब तक उस पर क्या है, राष्ट्रपति की मुहर नहीं लग जाती है, तब तक वो कानून नहीं माना जाता है, संसद के द्वारा भी पास हो जाए तो। प्रश्न नंबर 123 है कि राष्ट्रपति का चुनाव कितने वर्षों के लिए होता है? कितने वर्षों के लिए राष्ट्रपति का चुनाव होता है? प्रश्न नंबर 123, तो 5 वर्षों के लिए होता है। बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 124 है कि जनपद स्तर पर कितने प्रकार के न्यायालय होते हैं? जनपद स्तर पर कितने प्रकार के न्यायालय होते हैं वो आपको बताना है। 3 स्तर हो जाता है, सी वाला विकल्प इसका सही हो जाता है 124 का। आगे चलते हैं 125, और वो है कि राज्य के उच्च न्यायालय के विरुद्ध अपील कहाँ की जा सकती है? उच्च न्यायालय के विरुद्ध अगर आपको अपील करना है तो कहाँ करेंगे? उच्चतम न्यायालय में ही कर सकते हैं। सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा 125 का। प्रश्न नंबर 126, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश का कार्यकाल कितनी आयु तक होता है? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, पूछा जाता है। कितनी आयु होती है? उच्चतम न्यायालय की बात हो रहा है, सुप्रीम कोर्ट की, ध्यान रखिएगा। कितनी वर्ष? तो 65 वर्ष। ए वाला विकल्प जो है इसका 126 का सही हो जाएगा। और वहीं पूछ दे कि उच्च न्यायालय का तो 62 वर्ष होता है अधिकतम आयु। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 127, उत्तर प्रदेश में उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? तो इलाहाबाद में स्थित है। ए वाला में पहला विकल्प सही हो जाएगा। और एक इसका खंडपीठ लखनऊ में भी है, तो ध्यान रखें, अगर इलाहाबाद नहीं रहेगा तो लखनऊ में पर जा सकते हैं। प्रश्न नंबर 128, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है वो आपको बताना है। तो कौन करेगा? राष्ट्रपति ही करेगा। ये वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 129, भारत में उच्च न्यायालयों की संख्या कितनी है वो आपको बताइए। देखिए वर्तमान में 25 है, ये चीज ध्यान रखिएगा। 24 वाला विकल्प इसके अकॉर्डिंग सही होगा, डी वाला विकल्प 129 का सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 130 है कि जनहित याचिका की अदालत में दायर कर सकता है। क्या दायर कर सकता है जनहित याचिका की अदालत में? तो उसमें दायर होता है ये सभी, कोई भी नागरिक कर सकता है, पीड़ित पक्ष भी और स्वयं न्यायालय भी कर सकता है। तो डी वाला विकल्प 130 का सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 131 है कि निम्नलिखित में से कौन एक प्रत्यक्ष कर है? दो कर होते हैं, आपको पता होगा, इसमें से प्रत्यक्ष कर पूछ रहा है। तो प्रत्यक्ष कर कौन सा है? आयकर न हो जाएगा, डायरेक्टली आपसे आय से ली जाती है। प्रश्न नंबर 131, प्रश्न नंबर 132, प्रश्न नंबर 132 है कि निम्न में से कौन सा प्रत्यक्ष कर है। देखिए वही चीजें फिर प्रत्यक्ष कर ही पूछ लिया है यहाँ पर। प्रश्न नंबर 132 का विकल्प जो होगा वो धन कर हो जाएगा, बी वाला विकल्प प्रत्यक्ष कर जो डायरेक्टली आपसे लिया जाता है। प्रश्न नंबर 133 की निम्न में से कौन सा प्रत्यक्ष कर नहीं है। प्रत्यक्ष कर इसमें से नहीं है वो आपको बताना है। तो कौन सा प्रत्यक्ष कर नहीं है प्रश्न नंबर 133 का, तो वो हो जाता है अप्रत्यक्ष कर, सॉरी प्रश्न के अकॉर्डिंग हम नहीं, उसीलिए विकल्प पर दिक्कत हो रहा था, डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। अप्रत्यक्ष कर नहीं है, ये प्रत्यक्ष कर के अंतर्गत आता है, तो डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा प्रश्न नंबर 135 का। प्रश्न नंबर 136 है कि कौन सा कर केंद्र सरकार की आय का स्रोत नहीं है। केंद्र सरकार की आय का स्रोत जो है नहीं है इसमें से, वो आपको बताना है प्रश्न नंबर 134 का। तो व्यापार कर जो है ये केंद्र सरकार की आय का स्रोत नहीं है क्योंकि ये राज्य सरकार लगाती है, सी वाला विकल्प 134 का सही हो जाता है। प्रश्न नंबर 135, कौन सा कर केंद्र सरकार द्वारा नहीं लगाया जाता है। तो कौन सा कर इसमें से केंद्र सरकार द्वारा नहीं लगाया जाता है, तो वो हो जाता है कृषि कर जो है केंद्र सरकार द्वारा नहीं लगाया जाता है। तो डी वाला विकल्प 135 का सही हो जाएगा। आगे चलते हैं 136, और यह करा कि निम्न में से किस कर को केंद्र सरकार नहीं लगाती है। इसमें भी, भी वही बताना है कि केंद्र सरकार इसमें से कौन सा कर नहीं लगाती है। 136 का मनोरंजन कर जो है केंद्र सरकार नहीं लगाती है, डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 137 है कि कौन सा कर किसी अन्य पर हस्तांतरित नहीं किया जा सकता। तो कौन सा कर है जो किसी अन्य पर हस्तांतरित नहीं किया जा सकता, प्रश्न नंबर 137 का, तो वह हो जाता है आयकर। आयकर डायरेक्टली आप ही से लिया जाता है, तो किसी और पर कैसे हस्तांतरित हो जाएगा। प्रश्न नंबर 138 है कि ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल कब से कब तक था, वो बताना है। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल कब से कब तक था, तो वो था 2007 से 2012 तक। ये वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा 138 का। प्रश्न नंबर एक सौ उनतालीस है कि निम्नलिखित में से कौन सा बैंक के प्रकार नहीं है। इसमें से कौन सा बैंक के प्रकार नहीं है वो आपको बताना है। तो दो विकल्प यहाँ दिख ही रहे हैं, देसी बैंक, बैंक व्यापारिक बैंक, ये दोनों होते हैं भाई। प्रश्न नंबर एक सौ उनतालीस का आगे देख लेते हैं। तो इसमें साहूकार जो है कोई बैंक के प्रकार में नहीं आता है, डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 140 है कि भारतीय रिजर्व बैंक के कार्य कौन से हैं। भारतीय रिजर्व बैंक के कार्य कौन से हैं वो आपको इसमें से बताना है। चलिए आप इसमें से बताइए कि इसमें से क्या बताना है। देखिए भारतीय रिजर्व बैंक के कार्य हैं, इसमें से कौन से कार्य हैं तो वो बताना है। तो इसका जो विकल्प सही होगा वो हो जाएगा डी वाला विकल्प जो है इसका 140 का सही हो जाएगा, ध्यान रखिएगा।
चलिए प्रश्न नंबर 140 एक हो गया, 141 पर चलते हैं। प्रश्न नंबर 141 है कि भूमि विकास बैंक ऋण देता है, कैसा ऋण देता है? वो अल्पकालीन देता है या दीर्घकालीन देता है? तो ये जो बैंक होता है ये दीर्घकालीन ऋण देता है। बी वाला विकल्प जो 141 का सही हो जाएगा। अगर आप हमारी वीडियो नहीं देखे होंगे तो जरूर वो पिछली वीडियो देखिएगा अर्थशास्त्र से रिलेटेड, उसमें हम इस बैंकों से बात किया था। ये नाबार्ड के अंतर्गत कार्य करते हैं बैंक। 142 प्रश्न के प्रारंभ में कितने व्यापारिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था? प्रारंभ में कितने बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था? 142 का, तो वो हो जाएगा 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। सी वाला विकल्प जो है इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 143, छह बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था वो आपको बताना है। तो कब किया गया था? तो 143 का जो हमारा विकल्प सही होगा वो बी वाला, एक 1980 में। तो ठीक ध्यान रखिएगा 1980 में छह बैंकों का कार्य राष्ट्रीयकरण किया गया था। उन्नीस सौ उनहत्तर में एक बैंक हो गया राष्ट्रीयकरण किया गया था 14, और उसके बाद हो जाता है उन्नीस सौ उनचास में एक बैंक का राष्ट्रीयकरण किया गया था। तो ये सन थे, तीन सन थे, ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 144, एक रुपए का नोट कौन निर्गम, निर्गमित करता है? तो कौन एक रुपए का नोट छापता है वो आपको बताना है। तो भारत सरकार छापती है। दो रुपए से अधिक की नोटें जो है रिजर्व बैंक छापती है, तो ये चीजें ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर 145 है कि व्यापार कर लगाया जाता है, किसके द्वारा व्यापार कर लगाया जाता है वो आपको इसमें से बताना है। चलिए विकल्प आपके सामने है, किसके द्वारा व्यापार कर लगाया जाता है, किसके द्वारा व्यापार कर लगाया जाता है? तो प्रश्न नंबर 145 का जो सही हो जाएगा वो हो जाएगा बी वाला विकल्प, राज्य सरकार द्वारा व्यापार कर लगाया जाता है और सबसे ज़्यादा आमदनी इसी से होती है राज्य सरकार की। थोड़ा लाइट भाग जा रहा है इसलिए वीडियो को रोकना पड़ रहा है, तो ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर 146 है कि सीमा शुल्क लगाया जाता है, किसके द्वारा सीमा शुल्क कर लगाया जाता है? प्रश्न नंबर 146 किसके द्वारा? तो केंद्र सरकार द्वारा लगाई जाती है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर हो जाता है ना, तो सी वाला, सी वाला विकल्प 146 का सही हो जाता है। प्रश्न नंबर 147 है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य सरकार द्वारा लगाया गया लगाया जाता है? कौन सा कर इसमें से राज्य सरकार द्वारा लगाया जाता है वो आपको बताना है प्रश्न नंबर 147 का। तो मनोरंजन कर राज्य सरकार लगाती है। प्रश्न नंबर आगे चलते हैं और 148 है कि कौन सा कर राज्य सरकार की आय का स्रोत नहीं है, इसमें से कौन सा कर? तो वो कर हो जाता है ए वाला विकल्प, निगम कर। मैंने अपने पिछले वीडियो में इसकी बात भी किया हो, तो ध्यान रखिएगा निगम कर से सिर्फ केंद्र सरकार को लाभ होता है, राज्य सरकार को एक भी रुपए लाभ नहीं होता है। प्रश्न नंबर एक सौ उनचास, राजा राम मोहन राय कौन थे? राजा राम मोहन राय कौन थे वो आपको प्रश्न नंबर एक सौ उनचास का बताना है। और ये जो है ब्रह्म समाज के संस्थापक थे, तो ये वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा एक सौ उनचास की। प्रश्न नंबर 150 है कि संयुक्त राष्ट्र संघ के अंग कितने हैं? अच्छा, संयुक्त राष्ट्र संघ के अंग है, इसमें से आपको बताना है कि कौन कौन से संयुक्त राष्ट्र संघ के अंग है। प्रश्न नंबर 150, तो कौन से कौन से हैं?
संयुक्त राष्ट्र संघ के। प्रश्न नंबर 150, विकल्प हमारा डी वाला ये सभी आ जाता है, ध्यान रखिएगा। इसके अंग के अंतर्गत सुरक्षा परिषद, सचिवालय ये सभी आ जाते हैं। प्रश्न नंबर एक सौ बावन, एक सौ इक्यावन है कि आर्य समाज का प्रमुख ग्रंथ है, क्या है आर्य समाज का प्रमुख ग्रंथ? तो वो हो जाता है हमारा सत्य प्रकाश, इसमें कोई ज़्यादा हार्ड नहीं है, ये वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर एक सौ इक्यावन का। एक सौ बावन है कि अठारह सौ सत्तावन ई का स्वाधीनता संग्राम एक सैनिक क्रांति थी, यह कथन किसका कहा गया है? आपको बताना है कि ये कथन जो है किसने कहा था, बहुत पूछा जाता है ये कथन। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति आपके सिलेबस में दिया गया है। एक सौ बावन का जो हमारा विकल्प सही होगा वो होगा सर जॉन लॉरेंस, याद रखिएगा सर जॉन लॉरेंस ने कहा था, ये वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर एक सौ तिरपन, सती प्रथा का अंत किसने किया था वो आपको बताना है। किसने किया था सती प्रथा का अंत? तो ला राजा राम मोहन राय ने कराए थे। प्रश्न नंबर एक सौ तिरपन का जो हमारा विकल्प सही होगा राजा राम मोहन राय दिए हैं, क्योंकि गवर्नर का नाम दिया ही नहीं गया। डी वाला विकल्प सही हो जाएगा, लॉर्ड विलियम बैटिंग का नाम दिया ही नहीं गया है। चलिए आगे चलते हैं प्रश्न नंबर एक सौ चौवन, मंगल पांडे को फांसी कब दी गई थी? मंगल पांडे को फांसी कब दी गई थी वो आपको बताना है प्रश्न नंबर एक सौ चौवन का। तो 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को दिया गया था, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा, अंठावन में नहीं संतावन में दिया गया था। प्रश्न नंबर वही चीज है कि मंगल पांडे, प्रश्न नंबर एक सौ पचपन, मंगल पांडे ने अंग्रेजी अधिकारी की हत्या कब की थी? अब देखिए उसमें फांसी कब दिया गया था और इसमें हत्या कब की थी वो आपको बताना है। तो कब हत्या उसने की थी 155 का, तो विकल्प हमारा बी वाला सही हो जाएगा, 6 अप्रैल को किया गया था और 8 अप्रैल को उसको फांसी दिया गया था अठारह सौ सत्तावन में, तो ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर एक सौ पचपन हो गया था, थोड़ा ये स्क्रीन चल रही रहा है ढंग से। चलिए 155 हो गया था, 156 पर हम आ गए थे। चलिए एक सौ छप्पन में प्रश्न करा है कि राम कृष्ण मिशन की स्थापना कब हुई थी वो आपको बताना है। तो कब हुई थी, इसका जो विकल्प सी वाला सही हो जाएगा अठारह सौ संतानवे में, सी वाला विकल्प जो है इसका सही हो जाएगा एक सौ छप्पन का। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर एक सौ संतावन, रामकृष्ण मिशन के संस्थापक कौन थे? वही प्रश्न फिर से पूछ दिया, तो स्वामी विवेकानंद का नाम आता है, इनके शिष्य थे। चलिए आगे चलते हैं प्रश्न नंबर एक सौ अंठावन, और ये है कि भारत में सती प्रथा का अंत, देखिए अभी आगे पूछा था क्या, वहीं राजा राम मोहन राय का ही नाम दिया गया है, तो बी वाला विकल्प जो है, ए वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा एक सौ का। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर एक सौ उनसठ, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में पूर्ण स्वराज प्राप्त करने का लक्ष्य कब घोषित किया गया था? कब किया गया था? प्रश्न नंबर एक सौ उनसठ का बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न। उन्नीस सौ उनसठ में लाहौर अधिवेशन पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, ध्यान रखिएगा। बी वाला विकल्प एक सौ उनसठ का सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 160, भारत भारत भारतीयों के लिए यह नारा किसने दिया था? तो किसने दिया था? तो स्वामी दयानंद सरस्वती ने दिया था और उन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी। ये वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा 160 का। बहुत अच्छे अच्छे प्रश्न है, ध्यान से वीडियो को देखिएगा। प्रश्न नंबर 161 है कि राष्ट्रीय युवा दिवस किससे संबंधित है? किससे संबंधित है वो आपको बताना है प्रश्न नंबर 161 का। बहुत अच्छा प्रश्न। ये जो संबंधित हैं तो विवेकानंद जी के याद में जो है राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। ये वाला विकल्प जो है इसका सही हो जाएगा प्रश्न नंबर इकसठ का। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर एक सौ बासठ, खिलाफत दिवस कब मनाया जाता है वो आपको बताना है। खिलाफत दिवस दोनों विकल्प में से आपको बताना है, ए और बी। एक सौ बासठ कौन सा विकल्प? तो ए वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। ए वाला विकल्प 17 अक्टूबर 1919 को, एक सौ बासठ का ए वाला विकल्प। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर एक सौ तिरसठ, ब्रह्म समाज का प्रतिज्ञा पत्र किसने तैयार किया था? तो ब्रह्म समाज का प्रतिज्ञा पत्र किसने तैयार किया था? विकल्प आपके सामने है। एक सौ तिरसठ का जो विकल्प हमारा सही होगा वो हो जाएगा ए वाला विकल्प, देवेंद्र नाथ टैगोर। ए वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा प्रश्न नंबर एक सौ तिरसठ का। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर एक सौ चौसठ, स्वराज पार्टी का गठन कब हुआ था वो आपको बताना है प्रश्न नंबर एक सौ चौसठ का। तो देखिए स्वराज पार्टी की स्थापना कब हुई थी? तो इसका जो हमारा विकल्प 2 जनवरी 1923 को राजा रा, वो किए थे, मोतीलाल नेहरू ने किया था। ये वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा प्रश्न नंबर एक सौ चौसठ का। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर एक सौ पैंसठ, खिलाफत आंदोलन की स्थापना कब और किसने की थी? खिलाफत आंदोलन की स्थापना 1919 में शौकत अली और मोहम्मद अली, ये वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा एक सौ पैंसठ का। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर एक सौ छियासठ, गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? कब हुआ था? प्रश्न नंबर एक सौ छियासठ विकल्प आपका जो सही हो जाएगा, कब हुआ था गांधी और इरविन के बीच समझौता? ध्यान से विकल्प मारिएगा, महत्वपूर्ण प्रश्न है। एक सौ छियासठ कौन सा विकल्प? तो 5 मार्च 1931 को समझौता होता है और द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में ये भाग लेते हैं। ये वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा छियासठ का। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर एक सौ सड़सठ, किसने आजाद हिंद फौज का पुनर्गठन किया था? तो कितने किया था? सुभाष चंद्र बोस, सभी को पता है। सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा।
आगे चलते हैं प्रश्न नंबर एक सौ अड़सठ, दादा भाई नौरोजी राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कब बनाए गए थे? दादा भाई नौरोजी, इस विकल्प के अकॉर्डिंग इनको दो बार लगभग हम अध्यक्ष बनाया गया था और इनको कब बनाया गया था वो आपको बताना है प्रश्न नंबर एक सौ अड़सठ का। तो 1986 में जो ये अध्यक्ष बने थे, ए वाला विकल्प अठारह सौ अठारह सौ छियासी, ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ कर रहा हूँ, ए वाला विकल्प जो है इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर एक सौ उनहत्तर, grand old man of India किसे कहा जाता है? Grand man, grand old man of India किनको कहा जाता है? तो दादा भाई नौरोजी को ही कहा जाता है। सी वाला विकल्प जो है इसका एक सौ उनहत्तर का सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 170, मैं देश के बालू से ही कांग्रेस से बड़ी से भी बड़ा आंदोलन खड़ा कर सकता हूं, किसका कथन है? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। किसने कहा था कि देश के बालू से ही कांग्रेस से भी बड़ा आंदोलन खड़ा कर सकता हूं, किसने कहा था? तो ये कहने वाले थे महात्मा गांधी। ये वाला विकल्प जो है इसका सही हो जाएगा 170 का। आगे चलते हैं 171, और यह है कि महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो गोपाल कृष्ण गोखले, सबको पता है। ये वाला विकल्प 171 का सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 172 है कि सुभाष चंद्र बोस के राजनीतिक गुरु कौन थे, वो आपको बताना है। राजनीतिक गुरु की बात हो रही है सुभाष चंद्र बोस की। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न 172 का जो सही होगा देशबंधु चितरंजन दास थे, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा 172 का। प्रश्न नंबर 173 के सुभाष चंद्र बोस को सर्वप्रथम नेताजी किसने कहा था? किसने कहा था नेताजी? तो इनको जो है सर्वप्रथम नेताजी कहने वाले व्यक्ति थे तो वो थे एडोल्फ हिटलर नामक वैज्ञानिक था, उसने कहा था। ये वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा 173 का। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 174, दिल्ली चलो जय हिंद तुम मुझे खून दो, ये सभी नारा किसने दिया था? तो सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। ये वाला विकल्प 174 का सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 175, आराम हराम है, who lives in India dies, पूर्ण स्वराज्य किसका कथन है? मतलब ये बुक है lives in who lives in India dies, पूर्ण स्वराज और आराम हराम है, ये वक्तव्य किसने लिखा लिखा था और ये पुस्तक है दो उनकी, ये किसकी पुस्तक है, इसी में से आपको बताना है। 75 का जो विकल्प हमारा सही होगा ये जवाहरलाल नेहरू की ये है, पॉइंट भी है, कथन भी है और बुक भी इन्हीं की है। प्रश्न नंबर एक सौ छिहत्तर, हे राम भारत छोड़ो आंदोलन महात्मा गांधी ही जुड़े हैं इससे, सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा 176 का। प्रश्न नंबर 177 की स्वराज्य हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है, ये नारा जो है किसने दिया था? तो इसको जो है नारा देने वाले व्यक्ति थे वो थे बाल गंगाधर तिलक, गरम दल के नेता थे। सी वाला विकल्प 177 का सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 178।
मेरे सिर पर लाठी का एक एक प्रहार अंग्रेजों अंग्रेजी शासक के ताबूत की कील साबित होगा। ये वक्तव्य किस व्यक्ति ने कहा था? तो लाला लाजपत राय जी ने कहा था। बी वाला विकल्प सही हो जाएगा। गरम दल के ये भी नेता थे। प्रश्न नंबर 79 गो, गोखले के आध्यात्मिक और राजनीतिक गुरु कौन थे वो आपको बताना है। मैं इन सभी की इनकी भी गुरु का नाम मैं थ्योरी वाले पार्ट में बताया था। कौन सा विकल्प? एम जी नारायण जो थे, जिनको महाराष्ट्र का सुकरात कहते हैं, वो इनके गुरु थे। ये वाला विकल्प जो है 79 का सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 180 है कि महात्मा गांधी को सर्वप्रथम महात्मा किसने कहा था, वो आपको बताना है। तो महात्मा की उपाधि किसने दिया था 180? तो वो रविंद्रनाथ टैगोर जो है दिए थे। नील विद्रोह के समय बिहार में दिया गया था। 180 का बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 181, मैं एक क्रांतिकारी के रूप में कार्य करता हूँ, ये कथन जो है किस व्यक्ति ने कहा था? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, पूछा जाता है ये। पंडित जवाहरलाल नेहरू का ये वक्तव्य है, ध्यान रखिएगा। सी वाला विकल्प इसका 181 का सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 182, केसर हिंद की उपाधि किसे सम्मानित किया गया था? तो किसे? महात्मा गांधी को ही सम्मानित किया गया था। ये वाला विकल्प सही हो जाएगा एक सौ बयासी का। एक सौ तिरासी पर चलते हैं और ये है कि एम डी एम की व्यवस्था है। एम डी एम की व्यवस्था क्या है? M D M mid day meal, इसी को कहते हैं मिड डे मील। एक सौ तिरासी का विकल्प कौन सा सही होगा? केवल प्राथमिक विद्यालय में ये वाला विकल्प जो है इसका सही हो जाएगा। एक सौ अच्छा, ये दोनों में ना दोनों जगह दिया जाता है ना, सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। एक सौ तिरासी का सी वाला विकल्प, दोनों जगह भोजन मिलता है। प्रश्न नंबर एक सौ चौरासी है कि इंडियन इंडियन एसोसिएशन की स्थापना की थी। इंडियन एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर एक सौ चौरासी का किसने किया था? तो वो किए थे राजेंद्र चंद्रशेखर आजाद। ए बी वाला विकल्प जो है इसका सही हो जाएगा एक सौ चौरासी का। इंडियन एसोसिएशन सस्पिशन लग रहा है। इंडियन एसोसिएशन की स्थापना सुरेंद्र नाथ बनर्जी की होंगे। चलिए उत्तर भी देख लेते हैं। सुरेंद्र नाथ बनर्जी होंगे, सुरेंद्र नाथ बनर्जी जी हैं, ध्यान रखिएगा। सुरेंद्र नाथ बनर्जी जो है इंडियन एसोसिएशन की स्थापना जो है सुरेंद्र नाथ बनर्जी जी हैं। प्रश्न नंबर एक सौ पचासी, भारत सेवक संघ के संस्थापक कौन थे वो आपको बताना है। भारत सेवक संघ के संस्थापक महत्वपूर्ण प्रश्न है। कौन सा विकल्प एक सौ पचासी का सही होगा? तो होगा गोपाल कृष्ण गोखले जी की ये थे। बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा एक सौ पचासी का। आगे चलते हैं एक सौ छियासी, एक सौ छियासी प्रश्न कर रहा है कि राष्ट्र मेरा धर्म है, जन सेवा मेरी पूजा मिशन था, किसका कथन है? प्रश्न नंबर एक सौ छियासी का, तो किसका कथन है? तो लाला लाजपत राय का कथन है, महत्वपूर्ण है, पूछा जाता है। एक सौ छियासी का सी वाला विकल्प सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर एक सौ सतासी है कि प्रजातंत्र दल तथा फॉरवर्ड ब्लॉक जैसे दलों की स्थापना किसने किया था? तो फॉरवर्ड ब्लॉक और प्रजातंत्र दल जैसे की स्थापना, दलों की स्थापना किसने किया था? तो वह सुभाष चंद्र बोस ने किया था। सी वाला विकल्प जो एक सौ सतासी का सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर एक सौ अट्ठासी, poverty and the un British rule in India बहुत महत्वपूर्ण पुस्तक है, इकोनॉमी से रिलेटेड है। इसमें भारत की अर्थव्यवस्था की पहली व्याख्या की गई थी। किसकी पुस्तक है वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर एक सौ अट्ठासी का तो दादा भाई नौरोजी का है। ए वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा अट्ठासी का। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर एक सौ उन्यासी नवासी, गोखले भारत का हीरा, रा महाराष्ट्र का रत्न और मजदूरों के राजा थे, किसने कहा था? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। स्टेटमेंट किसने कहा था? लोकमान्य तिलक जी ने कहा था। ए वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा इसका। प्रश्न नंबर नब्बे है कि संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे और अस्थायी अध्यक्ष ये थे। तो ये वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा प्रश्न के अकॉर्डिंग। अस्थायी पूछ रहा है। प्रश्न नंबर एक सौ इक्यानवे है कि भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? कौन था भैया जी? आ, भारत का अंतिम गवर्नर जनरल, तो एक ही विकल्प दिया है, ये वाला विकल्प प्रश्न नंबर एक सौ इक्यानवे का सही हो जाएगा सी राजा गोपालाचारी, ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर एक सौ बयानवे, प्रथम स्वाधीनता संग्राम की शुरुआत कब हुई थी? तो कब हुई थी? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। विकल्प दिया है नहीं दिया है? चलिए आगे देख लेते हैं। प्रश्न नंबर एक सौ बावन का वो सी वाला विकल्प हमारा सही हो जाएगा। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति यही नहीं हुई थी, प्रथम स्वतंत्रता संग्राम था वो। प्रश्न नंबर एक सौ तिरानवे है कि अठारह सौ सत्तावन के आंदोलन के मध्य प्रदेश में क्रांति का नेतृत्व किया था। मध्य प्रदेश में किसने इस क्रांति का नेतृत्व किया था? तो वो किए थे महारानी लक्ष्मीबाई। झांसी मध्य प्रदेश में ये वाला विकल्प थोड़ा सस्पिशन एक सौ तिरानवे का। बरेली बानखादुर मंगल पांडे, ये सब नहीं, इसमें कोई नहीं हमको लग रहा है। इसका उत्तर क्या दिया है देखते हैं। ये वाला विकल्प, उस प्रश्न को काट दीजिए, वो सही नहीं लग रहा है मुझे। चलिए आगे चलते हैं। नाना साहब ने किस शहर पर अधिकार करके स्वयं को पेशवा घोषित किया था? किस शहर पर अधिकार कर कर स्वयं को पेशवा घोषित किया था? नाना साहब बहुत वृद्ध व्यक्ति थे, बहुत साहसी थे। प्रश्न नंबर एक सौ चौरानवे का विकल्प जो हमारा सही होगा डी वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा प्रश्न नंबर एक सौ चौरानवे का। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर एक सौ पंचानवे, बैरकपुर छावनी में किस सैनिक ने चर्बी युक्त कारतूस के प्रयोग से इनकार किया था? कौन था व्यक्ति? वो मंगल पांडे ही ना था विद्रोह का कारण। सी वाला विकल्प सही हो जाएगा एक सौ पंचानवे का।
प्रश्न नंबर एक सौ छियानवे, रानी लक्ष्मीबाई ने किस ब्रिटिश जनरल से युद्ध किया था? बहुत पूछा जाता है, किस व्यक्ति ब्रिटिश व्यक्ति से युद्ध किया था? तो वो किया था ह्यूरोज से किया था। ये वाला विकल्प एक सौ छियानवे का सही हो जाएगा। इसी ने कहा था कि पहली महिला मर्द मैंने देखा है, ठीक है ना, ये स्टेटमेंट पूछा जाता है। प्रश्न नंबर एक सौ संतानवे, भारतीय राष्ट्रीयता का पैगंबर किसे कहा जाता है? भारतीय राष्ट्रीयता का पैगंबर किसे कहा जाता है? एक सौ संतानवे का किसे? राजा राम मोहन राय को। बी वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा। आधुनिक पुरुष भी इन्हीं को कहा जाता है। प्रश्न नंबर एक सौ अंठानवे, महादेव गोविंद रानाडे ने किस समाज की स्थापना की थी वो आपको बताना है। तो महादेव गोविंद रानाडे ने किस समाज की स्थापना की थी? तो वो की थे प्रार्थना समाज की स्थापना महाराष्ट्र में इन्होंने किया था। डी वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा। इसी से संबंधित है तो ये राजा पांडुरंग का भी नाम आता है, इनका भी नाम आता है। एक सौ अंठानवे का डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर निन्यानवे, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? सबको पता है, विवेकानंद का की है। बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर लास्ट इस वीडियो का, क्योंकि 100 प्रश्न हर वीडियो में कर रहे हैं तो 200 प्रश्न पर रुक जाएंगे। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? प्रश्न नंबर 200, विकल्प कौन सा सही होगा? ए वाला विकल्प 1916 में। तो ये थे हमारा 200 प्रश्न हो गए हैं। अब हमारा अगला जो वीडियो आएगा वो 200 से 300 प्रश्न कवर कर दिया जाएगा। ऐसे दो वीडियो में हम 400 प्रश्न कवर कर देंगे, तो ये हमारा भी टॉपिक यूथ का खत्म हो जाएगा। वीडियो और पढ़ाने का तरीका आपको अच्छा लगे तो जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। चलिए वीडियो को समाप्त करते हैं। Thank you, thank you for watching this video.